तो हेलो फ्रेंड्स एक और नई वीडियो में आप लोगा स्वागत है यह देखिए आज हम ब्रेजा को जैड ब्लेक करने लग रहे हैं यह देख लिए बिल्कुल क्लियर सीसा है अब इसको हम जैड ब्लेक करेंगे यह देखिए सबसे पहले फिलम हमने काट लिये सीसे के साइ तो इसलिए मैं इसको बंद में ही लगाऊंगा तो यह देख लिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से पन्नी को बिल्कुल सीसे के नापको काट लेते हैं और उसके बाद इसको इसको बराबर से रखके और पेस्ट कर देते हैं और पेस्ट करने के बाद सीसा बिल्कुल जैड ब्लेक हो जाता है बाकि के तीन सीसे तो मैने पहले ही कर दिये थे लास्ट का सीसा रह रहेखे तो यह देख लीजिए कुछ इस तरीके से सीसे को पहले समस्के पानि मारेंगे सीसे पर उसके बाद 묶ाव के दूरी पानी साइडों में निकाल देते हैं। कुछ इस तरीके से फिलम लग जाती है सीसे पे। तो यह देख लीजिए भी आपके सामने ही मैंने सीसा क्लियर खाब ब्लैक कर दिया है। यह देखें, नीचे से भी इप इसको पानी मारकेे।। उसके बराबर करके कुटिंग कर देतेtał हैं। तो यह देखे फ्रैंड्स हम ने इसकी कुटिंग कर दिए। कटिंग करने के बादे इसमिए पानी निगाल देते नीचे। और फिर इसको हम आपको अंदर से भी दिखाते हैं कि अधिके फ्रेंट इस तरीके से कुछ पानी नीचे निकाल देते हैं इसका चलिए एक बार पीछे से दिखाते हैं आप लोगों को कि अधिके फ्रेंट्स इसका पानी सारा हमने नीचे निकाल दिया है अब यह सीसा बिल्कुल जैड व्लैग हो चुपा है और ऐसे ही देख लीजिए पिछला सीसा भी जैड व्लैग करती हैं आपने ऐसे हमने चारो सीसे जैड व्लैग